हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में एक बहुत ही अमेजिंग वेज कॉम्बिनेशन रेसिपी, जिसका नाम सुनते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। तो ये है Veg Lajawab Recipe और इसी के साथ में बनाऊंगी मैं एक ज़बरदस्त सा लच्छा पराठा, जिसका टेस्ट और फ्लेवर खाकर आप दीवाने हो जाएंगे। तो एक बार इस रेसिपी को, इस कॉम्बो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, क्योंकि आप इसे लंच डिनर में बनाएंगे तो आपके मेहमान बस खाते ही रह जाएंगे। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले हमें लेना है एक कप गेहूं का आटा, इसमें हमें आधे छोटे चम्मच नमक और एक बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल या रिफाइंड ऑयल डालना है। अभी आटे को अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है, जिससे नमक तेल अच्छे से मिल जाए। और जब ये मिल जाता है तो इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है और पानी डालकर इसका बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेना है। यहाँ पे डो हमारा लग गया है, तो जिस तरह से रोटी बनाने के लिए हम डो को थोड़ा पंच लगाते हैं ना, उसी तरह से इसे पंच लगाकर गूँथ लीजिए। डो इस तरह से बहुत लचीला सॉफ्ट सा हो जाता है और पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। अभी इसे हमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर ढककर साइड पे रख देना है जब तक हम नेक्स्ट तैयारी करते हैं, जिसके लिए हमें लेना है एक छोटा सा पैन और इसमें हमें डालना है एक छोटे चम्मच साबुत धनिया। साथ ही हमें राई डालनी है, तो एक छोटे चम्मच सारी मेजरमेंट मैं ले रही हूँ। साथ ही मैं इसमें ज़ीरा डालूंगी, एक छोटे चम्मच मैंने लिया हुआ है। आधे छोटे चम्मच मैंने यहाँ पे अजवाइन ली हुई है और चौथाई चम्मच हमें इस पर कलौंजी या मंगरेला डालना है। साथ ही चौथाई चम्मच हमें इसमें मेथी दाना ऐड करना है और इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी लाल सूखे हुए मिर्च, जो कि मैंने तीन पीस ली है। अब ये जो मसाले हैं इसे हमें हल्का हल्का सा भून लेना है, जिससे इसके भुनने की बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगे। ये देखिए जब ये मसाला भुन रहा है, इसी में मैं आधे छोटे चम्मच काली मिर्च के दाने भी डाल रही हूँ। अब ये मसाला बिल्कुल अच्छे से चटकने लगा है, खुशबू भुनने की बहुत अच्छी आ रही है। तो बस इस मसाले का फ्लेम ऑफ कर कर इसे थोड़ा ठंडा कर लेते हैं और इसके बाद में इसे ग्राइंडर जार में डालते हैं। ग्राइंडर जार में डालने के बाद में इसमें थोड़ा सा आपको नमक भी डालना होगा, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे तकरीबन आधे छोटे चम्मच नमक डाल दीजिए और अब इसका पाउडर बना लीजिए। इस मसाले को देखिए मैंने इस तरह का पाउडर बनाया है और इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है, बिल्कुल अचारी मसाला बनकर तैयार हुआ है। साथ साइड में रखते हैं इसे तो और नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं, जिसमें कढ़ाई लीजिए, जिसमें डालिए एक कप पानी। तकरीबन मैंने 500 हंड्रेड एम एल पानी यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली डाला है। अब इसमें यहाँ पे दो लार्ज साइज़ का आलू ले रही हूँ, कच्चा आलू है ये, जिसको मैंने डाइसेस में काटा है, ये डाल दिया। साथ ही एक कप गाजर डाल दिया। इसके साथ ही इसमें हमें एक शिमला मिर्च लेनी है, जिसको रफली काट लेना है। और इसी के साथ एक कप हमें लेना है हरे मटर। सीज़न तो आ गया है फ्रेंड्स मटर का, तो इस सब्ज़ी में ना ये मटर ज़रूर डालिएगा। और जो भी सब्जियां आपको अच्छी लगती हैं, जो आपके पास में अवेलेबल हो, उस सब्ज़ी को डालकर ये वेज लाजवाब बनाइएगा एक बार ज़रूर। अभी देखें हमें इसे लिड लगाकर ढक देना है और इसे हमें सात आठ मिनट तक कुक कर लेना है, जिससे आलू वगैरह गल जाए। तो बीच में मैंने चलाया, फिर से लिड लगाकर इसको कुक कर लेती हूँ प्रॉपर। और ये देखिए जैसे ये कुक हो जाएगा ना, पानी भी हल्का कम हो जाएगा और आलू बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, सब्जियों का कलर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल अच्छे से बॉयल होकर रेडी हो गई है। चेक भी कर लिया मैंने, तो अब मैं इस तरह से इसे निकाल कर साइड पर रख लेती हूँ। लेकिन इसका पानी बिल्कुल वेस्ट मत कीजिएगा आप। अभी नेक्स्ट स्टेप में हमें लेना है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो देखिए मैंने एक पूरी गांठ लहसुन की ली थी, जिसकी कलियाँ अलग कर ली है छील कर।
साथ ही मैंने अदरक लिया, तीन चार हरी मिर्चें ली और अब मैं इसमें आठ दस काजू और आठ दस बादाम ले रही हूँ। क्योंकि रेस्टोरेंट स्टाइल Veg Lajawab बन रही है तो इसमें काजू और बादाम तो ज़रूर डलेगा। अभी यहाँ पे इस मसाले को हमें ग्राइंडर जार में डालना है और दूध के साथ में इसको ग्राइंड कर इसका पेस्ट बना लेना है। दूध के साथ में ही ग्राइंड कीजिएगा फ्रेंड्स। अभी हमें लेना है पैन जिसमें हमें कुकिंग ऑयल ऐड करनी है। तो सिर्फ दो बड़े चम्मच मैंने तेल डाली है। तेल में मैंने एक प्याज डाली लार्ज साइज़ की और इस प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप किया था। और यहाँ पे देखिए ऑमलेट कट कटी हुई प्याज हमारी बहुत प्यारी गोल्डन हो गई है। तो इस पॉइंट पे मैं इसमें दो टमाटर ऐड कर रही हूँ। टमाटर को भी मैंने बिल्कुल प्याज के जैसा ही बारीक बारीक काटा है। टमाटर को प्याज में अच्छे से भून लीजिए आधे मिनट तक, जिससे टमाटर गलने लगे, सॉफ्ट होने लगे। इसी टाइम पे इसमें आपको मसाले भी ऐड करने हैं। तो एक बड़े चम्मच लाल मिर्च का पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही एक बड़े चम्मच नमक या टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है और एक छोटे चम्मच हमें इसमें धनिया पाउडर डालना है। अब यहाँ पे ये जो टमाटर है ना, इस मसाले के साथ में अच्छे से भुन जाएगा। तो आप इसे फ्लेम मीडियम या लो कर कर चार पाँच मिनट तक भूनते रहिए, जिससे मसाला भी भुन जाए, टमाटर भी गल जाए और बहुत अच्छी मसाले के भुनने की खुशबू आ जाए। अब ये देखिए मसाला फ्रेंड्स हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है, कलर चेंज हो गया है। तो इस पॉइंट पे फ्लेम लो कर कर हमें हमारा सारा तैयार किया हुआ पेस्ट डाल देना है, जो कि काजू, अदरक, हरी मिर्च, बादाम का जो हमने पेस्ट बनाया ना दूध के साथ में, उसे डाल दीजिए। डालकर इस मसाले को हमें टोटल तीन स्टेजेस तक भून लेना है। मैं आपको टाइम टू टाइम चेक कराती जाऊंगी और इस मसाले को भून कर इसका टेक्सचर कैसे चेंज हो रहा है वो दिखाती जाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, दूसरे स्टेज तक मसाला इस तरह का पहुँचा है और बहुत अच्छे से लो फ्लेम पे ये मसाला भून रहा है। बीच बीच में मैं इसको चलाती जा रही हूँ और फाइनली थर्ड स्टेज पे आकर बिल्कुल अच्छा मसाला भुन जाता है, ऑयल सेपरेट हो जाता है और इसका मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाता है। तो इस तरह से आपको इस मसाले को बिल्कुल तसल्ली से धीमी आंच पे भून लेना है। आठ दस मिनट लगते हैं लेकिन मसाला तो अच्छे से भुनता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, भुनने की बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो इस पॉइंट पे हमें क्या करना है, हमारी सारी उबली हुई सब्जियाँ यहाँ पे डाल देनी है। तो इस पॉइंट तक सब्जियाँ तो ऑलरेडी गली हुई हैं फ्रेंड्स, इस मसाले में डाल करना इसे बहुत अच्छे से मिला दीजिए, जिससे आलू वगैरह के अंदर जो है ना ग्रेवी का बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए। इस सब्ज़ी को अगर आपने एक बार बना लिया ना फ्रेंड्स, तो आप इसी सब्ज़ी को बार बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही मज़े की बनती है। तो अब जब अच्छे से मिला दिया है तो लिड लगाकर दो तीन मिनट तक ढककर कुक कर लेती हूँ बिना पानी डाले, जिससे प्रॉपर ये भुनता भी जाएगा मसालों में और बहुत अच्छे से मसालों का सारा फ्लेवर आलू और सब्जियों के अंदर आ जाएगा और सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत ही कमाल का हो जाएगा। जब सब्जियां भुन गई हैं, अच्छे से लिड लगाकर ओपन कर लिया, तो इसमें हमें पनीर डालना है।
पनीर मैंने तकरीबन 250 ग्राम लिया था, बिल्कुल बारीक बारीक काटा है। साथ ही घर का बनाया हुआ मेरा होममेड गरम मसाला जिसकी रेसिपी मैंने दी है, एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही कसूरी मेथी का पाउडर एक छोटे चम्मच और अब इस पर बारीक कटा हुआ खूब सारा हरा धनिया। ये तो हरा धनिया मस्ट है, जाएगा ही जाएगा। इसमें एक चम्मच मक्खन भी डालिए फ्रेंड्स, क्योंकि ये वेज लाजवाब है तो इसमें मक्खन ज़रूर जाता है। एक बड़े चम्मच मक्खन ज़रूर डालिएगा और डालकर इसे बहुत अच्छे से मिला दीजिए। देखिए पनीर भी अच्छे से इसमें मिल गई है और बहुत अच्छा टेक्सचर हो गया है और ग्रेवी बिल्कुल परफेक्ट दिख रही है। तो इस पॉइंट पे हमें इसको बहुत अच्छे से भून लेना है। फिर से हमें दो तीन बार इसे अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है। और जब ये मिल जाए तो इसमें हमें लेना है ढाई सौ एम एल दूध और दूध में मैंने मलाई भी ली हुई है, यानी कि फुल क्रीम मिल्क है ये। तो यहाँ पे ऊपर से मैंने आधा डाला है अभी, वापस से चला दे रही हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, जब आप दूध डालें ना तो फ्लेम को लो कर दीजिएगा, वरना दूध फट जाएगा। अभी देखें जो बाकी बचा हुआ दूध था वो भी मैंने इसमें डाल दिया और डालकर बराबर से चला दे रही हूँ। सब्ज़ी की ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी हो गई है फ्रेंड्स तो अभी हमें लिड लगाना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे पाँच मिनट तक कुक कर लेना है। और पाँच मिनट बाद में जो खुशबू आएगी उसकी वजह से जो सब्ज़ी बनेगी फ्रेंड्स बहुत ही कमाल की बनेगी। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छी रेडी हो गई है, खुशबू कमाल की आ रही है और बहुत अच्छी धमाल मचाने वाली सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। तो इस तरह से बराबर इसकी कंसिस्टेंसी को कर लीजिए, जितना आपको इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है उस हिसाब से रखिएगा, लेकिन जितना जो दिख रहा है ना इतना परफेक्ट है, ऐसे ही रहना चाहिए। और बहुत ही अच्छी कमाल की Veg Lajawab सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। गार्निश कर रही हूँ मैं बारीक कटे हुए हरे धनिए के साथ में और इसको गर्मा गर्म डिश आउट करें फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आप रेस्टोरेंट वगैरह में इस रेसिपी को खाएँगे, इस सब्ज़ी को खाएँगे ना तो तंदूरी रोटी, बटर रोटी या नान रोटी के साथ में खाएँगे, लेकिन अगर घर पर बना रहे हैं तो लच्छा पराठा तो ज़रूर बनाइएगा। तो गर्मा गर्म सी मैंने सब्ज़ी को डिश आउट कर ली है फ्रेंड्स और इसके साथ में जो खाने के लिए मैं पराठा बना रही हूँ उसकी भी आधी तैयारी कर ली है। तो अचारी पराठा बनाने के लिए डो मैंने लगाकर रख दिया था फ्रेंड्स। यहाँ पे देखें डो बिल्कुल अच्छा सॉफ्ट हो गया है। मैंने दोबारा इसे पंच लगाकर गूँथ लिया है और अब मैंने बोर्ड पे लोइयाँ बना ली हैं इसकी और एक लोई ली है, सूखा फ्लावर लिया है और अब बेलन की मदद से मैं इसे बड़ा कर लेती हूँ। तो बस रोटी की तरह हमें इसे फैला देना है। साथ ही हमें इसके ऊपर एक चम्मच घी डालनी है। घी को पूरा अप्लाई करने के बाद में जो हमने अचारी मसाला बना कर रखा था ना, वो हमें इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देना है, जिसकी वजह से अचार का बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और आपका ये अचारी पराठा बहुत अच्छा लगेगा। तो Veg Lajawab के साथ में ये जो अचारी पराठा का कॉम्बिनेशन है फ्रेंड्स, एक बार तो आप ज़रूर ट्राई करें। देखिए लोई बन गई है इस तरह से और अब हमें फिर से इसको बेल लेना है। तो सूखा फ्लावर लेकर इसे हमें बड़ा कर लेना है। बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि अब जो बिले ना ये तो गोल बिले और इस तरह से गोल बेल कर हमें इधर तवा गरम कर लेना है और तवे पे हमारा ये लच्छा पराठा डाल देना है। देखिए मैंने इतना बड़ा इतना पतला रखा है, इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बना रही हूँ। और अब थोड़ा सा घी लगाऊंगी उसके ऊपर और घी लगाकर दोनों तरफ से बहुत अच्छे से खस्ता करारा होने तक सेक लूँगी। तो कलर बहुत प्यारा आता है और बहुत ही मज़े का ये अचारी पराठा बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। तो आप एक बार इस तरह से ये पराठा बनाकर देखिएगा, उम्मीद है आपको भी बहुत अच्छा लगेगा।
और वेज लाजवाब के साथ में तो इस पराठे का कॉम्बिनेशन ही कुछ और है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्लेट बिल्कुल हो गई है तैयार। साथ में मैंने सब्ज़ी, पराठे, थोड़ी सी प्याज, लच्छे वगैरह, अगर आपको नींबू पसंद है तो वो भी मैंने डाला है। और इस तरह से प्लेट सजा कर अब अपने घर वालों के लिए, अपने मेहमानों के लिए इस तरह की रेसिपी ट्राई करें, क्योंकि जब आप इसे बनाएंगे तो ये बहुत अच्छा बनेगा और जब आप खिलाएंगे सभी को, सबको बहुत पसंद आएगा। उम्मीद है आपको रेसिपी मेरी अच्छी लगी होगी। इसे आप ट्राई कीजिएगा और ट्राई करते हैं तो शेयर कीजिएगा और साथ ही वैल्यूएबल फीडबैक अपने ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं इसी तरह की धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.